नमस्कार दोस्तों, जय श्री राम, जय श्री बागेश्वर धाम सरकार, जय हो श्री अयोध्या धाम की। तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे एक ऐसी मुस्लिम भगत की जिन्होंने भगवान राम को अपना आराध्य मान लिया है, साथ ही अपने हाथ पर भगवान राम का टैटू भी गुदवा लिया है और भगवान राम के ट्रस्ट में 11 लाख रुपए की धनराशि भी दी है। दोस्तों, आज की वीडियो में हम इसी के बारे में बात करने वाले, साथ ही जानेंगे आखिर कौन है वो मुस्लिम भगत जिन्होंने भगवान राम के प्रति इतनी आस्था जताई है। चलिए जानते हैं आज की वीडियो में।
अयोध्या में 22 मुस्लिम परिवारों ने दिया इतना दान कि भारत के मौलानाओं को लगी मिर्ची, आखिर क्यों लगी? भारत के कुछ मौलानाओं को मिर्ची। दोस्तों, अयोध्या में रामलला की Pran pratishtha का महापर्व चल रहा है। Ram janm bhoomi में प्रभु श्री राम के मंदिर का उद्घाटन 22 जनवरी को होना है। प्राप्त जानकारी के अनुसार Ram mandir को बनाने में अभी तक 900 करोड़ रुपए खर्च हो चुके हैं और यह सब संभव हो पाया है देश और विदेश में बसे राम भक्तों और सनातनी हों से मिली दान राशि से। लेकिन क्या आपको पता है कि भारत देश के मुसलमानों ने भी Ram mandir निर्माण हेतु बा चरच कर दान किया? जानेंगे कौन है मुसलमान जिन्होंने हजारों लाखों रुपए का दान किया, कौन है यह सनातनी मुसलमान जो प्रभु श्री राम को अपना आराध्य बताते हैं और कौन है वह कट्टर मौलाना जिनको इस बात से हो रही है चिढ़। जानेंगे सब कुछ, बस आप वीडियो के साथ अंत तक बने रहे। चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। दोस्तों, वैसे तो अयोध्या में Ram mandir का उद्घाटन 22 जनवरी को होना तय है, सारी तैयारियां हो चुकी हैं। भारत देश के प्रधानमंत्री माननीय नरेंद्र मोदी ने अपने 11 दिनों का अनुष्ठान भी प्रारंभ कर दिया है। कहने का तात्पर्य है संपूर्ण भारतवर्ष रामधुन में मग्न हो गया है। दोस्तों, आपको बता दें कि श्री राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र ट्रस्ट ने इस बात का अनुमान लगाया था कि Ram mandir निर्माण में कुल 800 करोड़ रुपए लग जाएंगे और अभी तक जितना मंदिर का निर्माण हो चुका है उसमें 900 करोड़ रुपए लग चुके हैं। ऐसा अनुमान लगाया जा रहा है कि वर्ष 2025 तक अयोध्या में Ram mandir बनकर तैयार हो जाएगा। राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र ट्रस्ट ने बताया कि Ram mandir निर्माण में राम भक्तों और दानदाताओं ने उम्मीद से ज्यादा दान दिया है। तीर्थ क्षेत्र ट्रस्ट अयोध्या कार्यालय के प्रभारी प्रकाश गुप्ता के मुताबिक निधि समर्पण अभियान के तहत केवल एक माह में ही श्रद्धालुओं से तीन सौ करोड़ रुपए की दान राशि प्राप्त हो गई थी। Ram mandir ट्रस्ट ने केवल 900 करोड़ रुपए जुटाने का लक्ष्य रखा था, लेकिन कुल पांच पांच सौ करोड़ रुपए का दान मिल चुका है। लेकिन चौंकाने वाली बात यह है कि इन दानदाताओं में से केवल हिंदू ही नहीं है, बल्कि मुसलमानों ने भी Ram mandir में सहयोग प्रदान करने के लिए बढ़ चढ़कर दान दिया है। तो चलिए अब एक एक करके बताते हैं कौन है वह मुस्लिम लोग जिनको प्रभु श्री राम में गहरी आस्था है।
आइए सबसे पहले बताते हैं मुजफ्फरनगर के रहने वाले मोहम्मद समर गजनी की, जिन्होंने अयोध्या में राम मंदिर निर्माण के लिए पूरे जीरो लाख रुपए दान किया है। बताया जा रहा है कि गजनी जी ने अपनी नब्बे लाख रुपए की निजी संपत्ति को उत्तर प्रदेश के सीएम योगी आदित्यनाथ जी को भेंट की है ताकि राम मंदिर का निर्माण सुचारू रूप से चल सके। मोहम्मद समर गजनी ने बताया कि यह दान कार्य उन्होंने हिंदू मुसलमान धार्मिक एकता के संदेश को फैलाने के लिए किया है। गजनी जी आगे बोलते हैं कि उत्तर प्रदेश के योगी आदित्यनाथ मुसलमान के विरोध में नहीं है, बल्कि वह तो माफियाओं के विरुद्ध खड़े हैं।
सीएम।
इससे पहले भी मोहम्मद समर गजनी धार्मिक एकता के संदेश को प्रेषित करने के लिए भगवा वस्त्र धारण करके मस्जिद में नमाज पढ़ने गए थे, तब भी वे चर्चा का विषय बने। चलिए ऐसी ही एक अन्य कहानी की बात करते हैं जो हिंदू मुस्लिम के सामंजस्य की कहानी को दर्शाता है। राम भक्ति की यह ताजा खबर आ रही है मुंबई के मझगांव इलाके से, जहां के रहने वाले पति पत्नी शाहबाज राठौर और प्रिया राठौर ने राम भक्ति दर्शाने का अनोखा तरीका अपनाया है। शाहबाज और प्रिया राठौर दोनों ने मिलकर अयोध्या मंदिर के लिए हजारों की संख्या में सिक्के बना रहे हैं। आपको बता दें कि पीतल के बने इन चमचमाते सिक्कों की एक साइड पर अयोध्या मंदिर की प्रतिकृति तथा दूसरे साइड पर कमल के फूल एवं Modi ji के नाम की छवि उकेरी गई है। प्राप्त जानकारी के अनुसार ये सिक्के पीतल धातु के बने हैं, जिनकी चमक लगभग दस साल तक फीकी नहीं पड़ेगी। दोस्तों, आपको बता दें कि राठौर परिवार ने इन सिक्कों का निर्माण अयोध्या में योगी और मोदी के साथ पधारने वाले वीआईपी लोग और विशिष्ट अतिथियों को भेंट के तौर पर बांटने के उद्देश्य से किया है। यही नहीं, 22 जनवरी से 22 फरवरी तक जनसाधारण को भी यह सिक्के मुफ्त में बांटे जाएंगे। प्रिया राठौर और शाहबाज राठौर ने मोदी की तारीफ करते हुए कहा कि अयोध्या मंदिर निर्माण का कार्य ब्रिटिश शासन में नहीं हुआ और ना ही कांग्रेस के राज्य में हुआ, लेकिन मोदी है तो मुमकिन है। चलिए अब बात करते हैं गुजरात के पाटन में रहने वाले डॉक्टर मंसूरी दंपत्ति हामिद मंसूरी और मुमताज मंसूरी की, जिन्होंने अयोध्या के राम मंदिर निर्माण हेतु आर लाख का दान दिया है। मुमताज मंसूरी कहती है कि इससे पहले भी हम सब परिवार अयोध्या मंदिर में माथा टेक कर आए हैं और ऐसी प्रार्थना की थी यह कि मंदिर तो भारत देश में बनना ही चाहिए, और अब जब यह भव्य राम मंदिर बन रहा है तो हम स्वागत हेतु आगे आए हैं। निश्चित रूप से मुस्लिम दंपति के द्वारा किया गया यह सराहनीय कार्य राम भक्ति और हिंदू मुस्लिम भाईचारे को दर्शाता है। दोस्तों, अगली अनोखी कहानी है चंदौली के मुगल सराय की रहने वाली एक मुस्लिम लॉ छात्रा इकरा अनवर खान की, जो प्रभु श्री राम में गहरी आस्था रखती है, जिसने अपने हाथ पर श्री राम नाम का टैटू गुदवा लिया है। इसके अलावा ग्यारह हजार की धन राशि चेक के माध्यम से राम मंदिर निर्माण हेतु दान भी किया है। इकरा अनवर खान ने यह चेक श्री राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र ट्रस्ट के नाम पर अखिल भारतीय संत समिति के राष्ट्रीय महामंत्री स्वामी जितेंद्र आनंद के हाथ में सौंपा है। इकरा अनवर खान का कहना है कि श्री राम हम सभी के पूर्वज हैं। हमें ऐसे लोगों के बहकावे में नहीं आना चाहिए जो हिंदू मुस्लिम के नाम पर देश को बांटने की कोशिश करते हैं, बल्कि हमें तो देश निर्माण में आगे आना चाहिए।
में दिल से सहयोग प्रदान करना चाहते हैं। Modi ji का स्वागत मुस्लिम नहीं करेगा तो मैं उनको कहना चाहता हूं कि ऐसा अनाप शनाप बयान ना दें। आप सारे मुसलमानों के ठेकेदार नहीं हो गए हैं। जी हां, मैं बात कर रहा हूं उन मुसलमानों की जो अयोध्या में राम मंदिर के निर्माण में अच्छा खासा दान दे रहे हैं। दोस्तों, धार्मिक एकता को बढ़ाने वाली ऐसी ही एक खबर आ रही है उत्तर प्रदेश के बनारस यानी काशी शहर से। जी हां, अखिल भारतीय संत समिति से प्राप्त जानकारी के अनुसार काशी प्रांत के लगभग 22 मुस्लिम परिवारों ने अयोध्या के राम मंदिर के निर्माण में दान दिया है। वहीं एक मुस्लिम परिवार की बेटी इकरा अनवर खान भी चर्चा का विषय बनी, जब उसने अपने हाथ पर भगवान श्री राम का नाम लिखवा लिया है और साथ ही इकरा अनवर खान ने रामलला की Pran pratishtha और निर्माण कार्य हेतु जनवरी 2021 में जीरो जालो की धनराशि समर्पण निधि के लिए दान की। आपको बता दें कि दान देने वालों की लिस्ट में अभी तक अनुमानित अड्डे हजार मुसलमान जुड़ चुके हैं। जैसे एक चर्चित नाम आता है गुजरात के मुस्लिम डॉक्टर दंपति का डॉक्टर हामिद मंसूरी और मुमताज मंसूरी का, जिन्होंने राम मंदिर के निर्माण के लिए आर साबी बीस हजार का दान दिया है और दान देने से पहले यह अयोध्या के राम मंदिर में माथा टेकने भी गए थे। सचमुच इनका यह कार्य हिंदू मुस्लिम एकता, मानवता और भाईचारे को बढ़ावा देता है। इसी लिस्ट में एक और नाम सामने आया, जौनपुर के मोहम्मद हसन पीजी कॉलेज के प्राचार्य अब्दुल कादिर का, जिन्होंने राम मंदिर निर्माण के लिए ग्यारह वेस आ ग्यारह की पेशकश की है और बताया है कि राम भगवान सभी धर्मों में सर्वव्यापी हैं, केवल एक धर्म के नहीं है बल्कि संपूर्ण विश्व के भगवान हैं। राम मंदिर का निर्माण होना केवल हिंदुओं के लिए ही नहीं बल्कि सभी धर्म, चाहे वह मुसलमान, सिख या ईसाई हो, सभी के लिए गर्व की बात है। दोस्तों, अब्दुल कादिर जी की इस बात के लिए अभी एक लाइक तो बनता है। ऐसा ही एक अनोखा प्रभु भक्ति से जुड़ा मामला देखने को मिला। मुजफ्फरनगर खालापार के रहने वाले भाजपा मुसलमान नेता मोहम्मद समरनी, जो भगवा वस्त्र धारण करके नमाज पढ़ने गए और चर्चा में आ गए। आपको बता दें कि इन्होंने अपनी निजी संपत्ति जैसे दो प्लॉट तीन सौ गज एवं सौ गज प्लॉट और दो बीघा जमीन राम मंदिर के निर्माण कार्य में दान कर दिया है। ऐसा कहा जा रहा है कि मोहम्मद समर गजनी ने कुल दस लाख रुपए की संपत्ति को राम मंदिर निर्माण में दान देने की घोषणा की है। श्री राम जन्मभूमि तीर्थ ट्रस्ट के अनुसार श्री राम मंदिर के निर्माण हेतु समर्पण निधि अकाउंट में अभी तक बीस सौ करोड़ रुपए का दान मिल चुका है। दोस्तों, रिसर्च में एक आश्चर्य करने वाला फैक्ट सामने आया जब माननीय सुप्रीम कोर्ट ने 2019 में राम मंदिर के निर्माण में अपना फैसला सुनाया तो राम मंदिर के निर्माण में दान दक्षिणा के लिए समर्पण निधि अकाउंट ओपन किया गया, जिसके लिए विश्व हिंदू परिषद ने देश भर में चंदा इकट्ठा किया।
तो दोस्तों, आज की वीडियो में हमने आपको बताया एक ऐसे मुस्लिम भगत की जिन्होंने अपने हाथ पर भगवान राम का टैटू भी बनवाया, साथ ही भगवान राम के ट्रस्ट में 11 लाख रुपए की धनराशि भी दी है। और साथ ही बताया जा रहा है कि Pran pratishtha वाले दिन वह भगवान राम के दर्शन करने भी पहुंचेगी। दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। जय श्री राम, जय श्री बागेश्वर धाम सरकार, जय हो श्री अयोध्या धाम की।